काल रहेगा बड़े संघर्ष का, फिर भी परिश्रम से उन्नति का। 2025 से 2030 तक का काल मेष जातकों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहने वाला है। 20 मार्च 2025 से मेष जातकों के लिए साढ़े साती भी शुरू होने वाली है। सामान्य रूप से साढ़े साती अशुभ नहीं होती या हर किसी को उससे परेशानी नहीं होती, लेकिन इस काल में ग्रह स्थिति को देखा जाए तो जब आपको साढ़े साती शुरू होगी वहाँ पर राहु ग्रह पहले से ही उपस्थित होगा, अर्थात एक राक्षस के साथ दूसरा राक्षस आएगा या दो पाप ग्रह आपके व्यय स्थान में एक साथ आने वाले हैं, ऐसा हम कह सकते हैं। उसी समय आपके व्यय गुरुदेव अतिचार गति से भ्रमण करने वाले हैं। इन सभी का कहीं ना कहीं दुष्प्रभाव होने वाला है। इसलिए साढ़े साती का पहला चरण मेष जातकों के लिए बड़े संघर्ष का रहेगा, लेकिन संघर्ष से मिलने वाली सफलता का महत्व अधिक होता है। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लें। नमस्कार, मैं Astro Guruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। ज्योतिष प्रेमियों की विशेष मांग पर 2025 से 2030 इन छः वर्षों के राशि भविष्य को हम समझ रहे हैं। उसमें आज हम मेष राशि के लिए 2025 से 2030 तक का काल कैसा रहेगा, इस विषय का विस्तार से अध्ययन करने वाले हैं। इस काल की कुछ विशेष ग्रह स्थिति और उनका आप पर होने वाला परिणाम हम शास्त्र शुद्ध पद्धति से विश्लेषण करने वाले हैं। साथ ही अंत में आपको इस काल में किए जाने वाले कुछ विशेष उपाय भी बताने वाली हूँ, इसीलिए आज के भाग को अंत तक देखना न भूलें। साथ ही ये शास्त्रीय जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर अवश्य करें ताकि दूसरों तक पहुंच सके। हम दैनिक, साप्ताहिक, मासिक, वार्षिक भविष्य सदैव बताते हैं। उसमें दैनिक और साप्ताहिक राशि भविष्य व्हाट्सएप पर, तो मासिक और वार्षिक राशि भविष्य यूट्यूब चैनल पर हम अपलोड करते हैं। उसका लाभ उठाते हुए आपके कई प्रश्न हम तक पहुंचते हैं। कम्युनिटी सदैव महत्वपूर्ण होती है। वास्तव में कम्युनिटी के कारण ही चैनल चलता है। आप सभी के प्रश्न आते हैं, उस अनुसार पिछले कुछ काल में लगातार आने वाला प्रश्न है कि सन 2030 तक का काल हमारे लिए कैसा रहेगा। उस अनुसार हमने इस विषय का चयन किया है। अर्थात ये जानकारी आपको राशि के अनुसार प्राप्त करनी हो तो कमेंट सेक्शन में आप अपना नाम और राशि लिखकर हम तक पहुंचाएं।
2030 के काल में आपका कोई विशेष लक्ष्य हो कि जैसे 2027 में हमें अपनी वास्तु लेनी है, तो क्या उस काल में हमारे लिए वास्तु योग है, या आपका विवाह का विचार हो, या आपका कोई स्वप्न हो, पढ़ाई पूरी करनी हो, विदेश जाना हो, ऐसी कोई भी चीज़ करनी हो, तो क्या वह काल आपके राशि के लिए उपयुक्त है? इस प्रकार कमेंट सेक्शन में आप अपनी राशि और प्रश्न लिखें, उस अनुसार हम आपको मार्गदर्शन करने का प्रयास करेंगे। तो मेष राशि की दृष्टि से विचार करें तो 2025 के शुरुआत में शनिदेव का गोचर आपके लाभ स्थान से शुरू है। गुरुदेव आपके धन स्थान में विराजमान है। ये दोनों अत्यंत सकारात्मक स्थिति कही जा सकती है, लेकिन ये केवल शुरुआत है। साथ ही राशि स्वामी सदैव महत्वपूर्ण माना जाता है। उस अनुसार विचार करें तो मेष राशि के स्वामी मंगलदेव 2025 के शुरुआत में नीच अवस्था में रहेंगे। आपके चतुर्थ स्थान से उनकी यात्रा शुरू रहेगी। 21 जनवरी 2025 को वक्री होकर मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे और उसके बाद पुनश्च कर्क राशि में जाएंगे। वहाँ से लगभग 7 जून 2025 तक वे कर्क राशि में रहेंगे। सामान्य रूप से वे केवल डेढ़ महीने राशि परिवर्तन करते हैं, लेकिन अब वे मिथुन और कर्क राशि में दीर्घकालीन तक वास्तव करने वाले हैं। मिथुन राशि उनके शत्रु ग्रह की राशि है और कर्क राशि में वे नीच अवस्था को प्राप्त होते हैं, क्योंकि मंगल अग्नि तत्व का ग्रह है, जिस कारण उसे चंद्रमा की शीतलता पसंद नहीं आती। मंगल आक्रामकता को दर्शाता है तो चंद्रमा का अर्थ सौम्य, सुख, समाधान होता है। ये चीज़ें मंगल को पसंद नहीं आती है। वह आपका राशि स्वामी होने के कारण उसका आप पर सीधा प्रभाव पड़ता है। इन सभी दृष्टियों से विचार करें तो 6 जून 2025 तक आपका व्यक्तित्व अत्यंत परिश्रमी बनेगा। सफल होने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इस दृष्टि से आप लगातार विचार करेंगे, लेकिन उस तुलना में आपके लिए सफलता का स्तर कम रहेगा या अन्य ग्रहों से आपको उचित सहयोग नहीं मिलेगा, इसलिए आपको मंगल की ओर अधिक ध्यान देना पड़ेगा। इस काल में अपनी कुलदेवता की आराधना करना आपके लिए आवश्यक रहेगा ताकि आपका मंगल शांत हो सके। उसके बाद 7 जून 2025 को जब मंगल ग्रह सिंह राशि में प्रवेश करेगा तब आपको उससे अधिक सहयोग मिलेगा, लेकिन तब तक का काल आपके लिए थोड़ा कठिन रहेगा।
इसके बाद हम 2025 के कठिन काल को देखते हैं तो शनिदेव मीन राशि में प्रवेश करने वाले हैं। 29 मार्च 2025 को वे राशि परिवर्तन कर मीन राशि में प्रवेश करेंगे, तब राहु ग्रह भी वहीं पर उपस्थित होगा। शनि का भ्रमण राहु की ओर और राहु का भ्रमण शनि की ओर, ये ग्रह स्थिति निर्माण होगी। ये दोनों ग्रह जल तत्व की राशि में आपके व्यय स्थान में उपस्थित रहेंगे। उसका आप पर तीव्र स्वरूप से प्रभाव होगा, क्योंकि शनिदेव आपके कर्मेश और लाभेश आते हैं। कर्म अधिपति और लाभ अधिपति व्यय स्थान में जाने के कारण, जल तत्व की राशि में जाने के कारण, आपका राशि स्वामी प्रबल न होने के कारण इस काल में आपके लिए बड़ा संघर्ष निर्माण होने की संभावना है। अगली महत्वपूर्ण बात है कि इस काल में गुरुदेव अतिचार गति से भ्रमण करने वाले हैं। गुरुदेव एक राशि में 12 से 13 महीने विराजमान रहते हैं, अर्थात 30 अंश भ्रमण करने के लिए उन्हें लगभग 12 से 13 महीने लगते हैं। लेकिन 2025 के 14 मई को गुरुदेव राशि परिवर्तन कर मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे और उसके बाद केवल 5 महीने के अतिचार गति से पुनः राशि परिवर्तन कर कर्क राशि में जाएंगे। उसे हम शुभ स्थिति भी कह सकते हैं, क्योंकि गुरु को जीव कारक कहा जाता है। गुरु संरक्षक ग्रह माना जाता है। आज के आधुनिक विज्ञान ने ये सिद्ध कर दिया है कि गुरु अंतरिक्ष का कचरा अपनी ओर खींच लेता है, इसीलिए पृथ्वी सुरक्षित रहती है। तो ऐसे गुरुदेव इस काल में उच्च अवस्था प्राप्त करेंगे, जिससे उनकी संरक्षण क्षमता बढ़ने वाली है। लेकिन गुरुदेव अतिचार गति से कर्क राशि में जाने वाले हैं। 18 अक्टूबर से दिसंबर 2025 तक वे वहीं पर रहेंगे। उसके बाद पुनश्च मिथुन राशि में जाएंगे। इसके बाद 2 जून 2026 को पुनश्च कर्क राशि में जाएंगे। वहाँ भी उनकी अतिचार गति शुरू रहेगी। अर्थात आने वाले 8 वर्ष को हम देखें तो गुरुदेव लगातार अतिचार गति से भ्रमण करने वाले हैं। उनकी यह जो गति है वह पृथ्वी के लिए परेशानी का कारण बन सकती है। इसके अलावा शनिदेव जलतत्व की राशि में जाने वाले हैं। उसका हम विचार करें तो 2025 ये वर्ष मेष राशि के लिए थोड़ा कठिन संघर्ष का रहेगा। उसमें भी आपका जून और जुलाई 2 महीने आपको शुभ प्राप्त होने वाले हैं, क्योंकि इस काल में आपके राशि स्वामी प्रबल होंगे।
तब राहु ग्रह भी आपके लाभ स्थान में जाने वाला है, क्योंकि 18 मई 2025 को राहु ग्रह आपके लाभ स्थान में प्रवेश करेगा, जिस कारण आपके प्रश्नों की तीव्रता थोड़ी कम होगी। लाभ स्थान का राहु आपको लगभग डेढ़ वर्ष सकारात्मक लाभ प्रदान करेगा, अर्थात मई 2025 से दिसंबर 2026 तक के काल में राहु ग्रह आपको शुभ फल देगा। इसके बाद दिसंबर 26 को वह आपके दशम स्थान में जाएगा। ज्योतिष नियमों के अनुसार दशम स्थान में राहु को सकारात्मक कहा जाता है। राहु दस में दुनिया बस में, ऐसा भी कहा जाता है, क्योंकि राहु अर्थात अटैचमेंट, राहु अर्थात अचीवमेंट, राहु अर्थात किसी चीज़ को प्राप्त करना और उसके लिए कठिन परिश्रम करना होता है। तो दशम स्थान का राहु आपको वह दिशा देगा। 2026 में आप उस दृष्टि से बड़ा परिश्रम करने वाले हैं। इस काल में आपके भाग्येश और व्ययेश गुरुदेव आपके लिए विशेष सकारात्मक होंगे। तब उनकी यात्रा कर्क और सिंह राशि से शुरू रहेगी, अर्थात उनकी अतिचार गति और वक्री गति का जब हम विचार करते हैं तो एक नकारात्मक बात है। फिर भी गुरुदेव आपके भाग्येश होने के कारण कहीं न कहीं सकारात्मकता अवश्य देंगे। महत्वपूर्ण बात है कि 2026 के जून महीने में वे कर्क राशि में जाकर उच्च अवस्था प्राप्त करेंगे, जिससे आपके भाग्य में वृद्धि होगी। 2026 में जून से दिसंबर तक के काल में गुरुदेव आपको उन्नति के कई अवसर देंगे, सकारात्मकता देंगे, धार्मिक कार्य करने के लिए प्रवृत्त करेंगे, आपको संघर्ष से आगे लेकर जाएंगे। विदेश में स्थित जातक भारत वापस आ सकते हैं। वास्तव में मेष राशि के जो जातक विदेश में स्थित है वे जितना शीघ्र हो सके भारत में वापस आते हैं उतना उनके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि गुरुदेव आपके लिए भाग्येश और व्ययेश आते हैं। गुरुदेव का यह आठ वर्ष का जो गोचर है उसमें अतिचार गति और वक्री से उनका भ्रमण शुरू रहेगा। अर्थात विदेश में रहने वाले भारतीय मेष जातकों ने धीरे धीरे भारत में निवेश करना चाहिए, वह आपके लिए अधिक लाभकारी रहेगा। या अपने विदेश से अब तक का जो कमाया हो उसका निवेश आप भारत में करते हैं तो जब आप भारत वापस आएंगे तब आपको उसका लाभ होगा। क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को जब हम देखते हैं तो विदेश में स्थित भारतीय मेष जातकों के लिए भारत में वापस आने के योग निर्माण होने वाले हैं। वह दो पद्धतियों से होंगे। एक तो विदेश में रहना आपके लिए कठिन हो जाएगा और दूसरी बात है कि वैसी इच्छा आपके मन में निर्माण होगी।
प्राकृतिक कुंडली में ऐसी स्थिति निर्माण होने के कारण कई राशियों के लिए यह योग निर्माण होने वाला है। विशेष रूप से अग्नि तत्व और जल तत्व की राशियों के लिए यह योग निर्माण होने वाला है, इसलिए मेष जातकों ने उस दृष्टि से विचार करना चाहिए। एक और महत्वपूर्ण बात है, 20 मार्च 2025 से मेष जातकों के लिए साढ़े साती भी शुरू होने वाली है। साढ़े साती सामान्य रूप से अशुभ नहीं होती या हर किसी को उससे परेशानी नहीं होती, लेकिन इस काल की ग्रह स्थिति को देखा जाए तो जब आपके लिए साढ़े साती शुरू होगी तब राहु ग्रह भी वहीं पर उपस्थित रहेगा, अर्थात एक राक्षस के साथ दूसरा राक्षस ग्रह आएगा। हम ऐसा भी कह सकते हैं कि दो पाप ग्रह एक साथ आपके व्यय स्थान में आने वाले हैं। उसी समय आपके व्यय गुरुदेव अतिचार गति से भ्रमण करने वाले हैं। इन सभी का दुष्प्रभाव कहीं न कहीं निश्चित रूप से होगा, जिस कारण साढ़े साती का पहला चरण आपके लिए बड़े संघर्ष का रहेगा। अभी आपके देश में वापस जाने की इच्छा आपके मन में निर्माण होगी। साथ ही जब साढ़े साती का दूसरा चरण शुरू होगा तब शायद आप भारत में वापस आ गए होंगे। 3 जून 2027 को आपके लिए साढ़े साती का दूसरा चरण शुरू होगा और तब शनिदेव खुद नीच अवस्था को प्राप्त होंगे। अर्थात 2025 के शुरुआत में शनिदेव आपके लाभ स्थान में होने के कारण वे आपको लाभ प्रदान करेंगे। साथ ही 29 मार्च 2025 को वे आपके व्यय स्थान में प्रवेश करेंगे, वहाँ से आपके लिए साढ़े साती शुरू होगी। उसके बाद 27 में वे आपकी राशि में प्रवेश कर नीच अवस्था को प्राप्त होंगे। परिणाम स्वरूप कई बार लाभ में नुकसान होना, हाथ में आया हुआ अवसर निकल जाना, काम करते समय निर्णय लेने में चूक होना, आर्थिक नुकसान होना, ऐसे कई प्रश्नों को आपका सामना करना पड़ेगा। पारिवारिक दृष्टि से विचार करें तो पिताजी का सौख्य कम होना, पिताजी पर संकट आना जैसे प्रभाव देखिल देखिल आपको प्राप्त हो सकते हैं। ऐसी स्थिति में मार्गक्रमण करने के लिए गुरुदेव जब कर्क राशि में प्रवेश करेंगे तब उनका आपको बड़ा सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही राहु से भी आपको इस काल में बड़ा सहयोग मिलने वाला है, क्योंकि राहु कुंभ और मकर राशि में गोचर करने वाला है। अर्थात 18 मई 2025 से दिसंबर 2026 तक कुंभ राशि में रहेगा। उसके बाद दिसंबर 26 से जून 28 तक मकर राशि में रहेगा।
उस अनुसार लाभ स्थान का राहु और दशम स्थान का राहु आपके लिए अत्यंत शुभ रहेगा। आप में वह संघर्ष करने की क्षमता विकसित करेगा। जब हम दीर्घकालीन राशि भविष्य को देखते हैं तब शनि, राहु, केतु और गुरु ये ग्रह अधिक महत्वपूर्ण होते हैं। शनि का भ्रमण हमने विस्तार से समझ लिया, उनके साढ़े साती के चरणों को भी समझ लिया। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि 17 अप्रैल 2030 को जब वे वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे तब आपको साढ़े साती से कम परेशानी होगी। इस काल में गुरुदेव का गोचर वृश्चिक राशि से शुरू रहेगा। उस काल में भी वे अतिचार और वक्री गति में भ्रमण करने वाले हैं, जिस कारण गुरु और शनि एक दूसरे के आमने सामने आएंगे। वे एक दूसरे से 180 अंश में आएंगे। परिवार स्थान और अष्टम स्थान में उनकी एक दूसरे पर दृष्टि होगी। उसका भी एक नकारात्मक प्रभाव आपको सहन करना पड़ेगा। कई बार क्या होता है कि मनुष्य के कुंडली में नीची और सामूहिक दृष्टि से भी प्रभाव करती है। अर्थात हम हमारी कुंडली का अध्ययन करते हैं तब आपका शहर, जिले, राज्य और देश के कुंडली का भी विचार करना पड़ता है। विश्व की ग्रह स्थिति को देखा जाए तो कई राशियों को निजी संघर्ष करना पड़ेगा, लेकिन क्या वास्तव में कोई बड़ा संकट आएगा? क्या तीसरा महायुद्ध होने वाला है? तो मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि वैसी संभावना कुछ कम है, क्योंकि हर्षल जैसा ग्रह जो अब मेष राशि में विराजमान था वह वृषभ राशि में जाने वाला है। वृषभ राशि में जाने के बाद जब वह कृतिका, जब तक वह कृतिका नक्षत्र में रहेगा तब तक थोड़ा तनाव रहेगा, लेकिन जब उसमें नक्षत्र बदला होगा तब युद्ध के परिस्थिति दूर हो सकती है, क्योंकि मेष राशि का हर्षल मनुष्य में ईगो को बढ़ाता है, वह युद्ध के लिए प्रवृत्त करता है। जब वह वृषभ राशि में अर्थात पृथ्वी तत्व की राशि में जाएगा तब उसकी दृष्टि से स्थैर्य महत्वपूर्ण रहेगा। वहाँ से उसकी भूमिका में बदलाव होगा। अर्थात हम भले ही मेष राशि का अध्ययन कर रहे हैं, लेकिन जब हम 2030 तक के काल को देखते हैं तो विश्व की ग्रह स्थिति देखना पड़ेगा। उस अनुसार विश्व की ग्रह स्थिति यह दर्शाती है कि युद्ध की परिस्थिति निर्माण होगी, क्योंकि प्रथम या द्वितीय महायुद्ध के काल की परिस्थिति निर्माण होने वाली है। वास्तव में महाभारत का युद्ध जिस काल में हुआ था उस काल की ग्रह स्थिति भी दिखाई दे रही है।
लेकिन हर्षल जैसा ग्रह जब धन स्थान में जाता है, पृथ्वी तत्व की वृषभ राशि में जाता है, तब कहीं न कहीं अपना स्थैर्य दिखाता है, क्योंकि वृषभ स्थिर तत्व की शुक्रदेव की राशि है, जिसे स्थैर्य अच्छा लगता है, आनंद अच्छा लगता है। वृषभ राशि अनुचित परिस्थिति में भी आनंद से जीवन व्यतीत करने की इच्छा रखती है, जिस कारण यहाँ पर थोड़ा सा बदलाव होगा और अपने को सुरक्षित रखने के लिए युद्ध को टाला जाएगा। अर्थात युद्ध की परिस्थिति कई बार निर्माण होगी, लेकिन कई देश उसमें उचित समय पर समझदारी की भूमिका लेकर अपना कदम पीछे लेंगे। वैसे तो युद्ध होने की संभावना कम है, लेकिन वैसी संभावना अवश्य निर्माण होगी, क्योंकि यहाँ पर मनुष्य के कर्म कौन सी दिशा में जाते हैं इस पर बहुत कुछ निर्भर करेगा। ऐसी स्थिति में उत्तेजित होकर अनुचित निर्णय लिए जाए तो देश का, विश्व का, मनुष्य का सबसे अधिक नुकसान होगा। लेकिन जैसा मैंने शुरुआत में भी कहा कि कुछ ग्रह सकारात्मक भी है, तो यह ग्रह मनुष्य को थोड़ा शांति से निर्णय लेने की संभावना निर्माण करने वाले हैं। उसके पीछे भले ही अपनी सुरक्षा का कारण हो, लेकिन वह कारण भी महत्वपूर्ण है। स्वयं को सुरक्षित रखने के लिए सामने वाले पर शस्त्र ना उठाना, युद्ध में आगे न जाना, ये विभाग सामने आ सकता है। इसीलिए युद्ध को टालने की संभावना निर्माण होगी। कुल मिलाकर देखा जाए तो ये आठ वर्ष थोड़े कठिन हैं। विशेष रूप से सभी बड़े ग्रहों का गोचर संघर्ष दिखाते हैं, लेकिन उसके आगे जाने का मार्ग भी है। आवश्यक नहीं कि युद्ध हो, लेकिन वैसी संभावना अवश्य निर्माण होगी। इसीलिए आप उचित निर्णय लें। विशेष रूप से जो जातक विदेश में है उनके लिए सोच समझकर निर्णय लेना अत्यंत आवश्यक रहेगा। यदि आप भारत वापस आना चाहते हैं, जितना शीघ्र आप आ सके उतना आपकी सुरक्षा की दृष्टि से उचित रहेगा, ऐसा ग्रह स्थिति बता रही है। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में कुछ छोटे-छोटे सरलता से किए जाने वाले उपाय बताए गए हैं। उपाय भले ही छोटे हो लेकिन उनका प्रभाव बड़ा रहता है। उस अनुसार 2025 से 2030 इस काल का विचार करें तो गुरुदेव वास्तव में संरक्षक है। आने वाले समय में उनकी अतिचार गति और वक्री गति को देखा जाए तो मेष राशि के जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति के मंत्र का जाप करना उपाय सूचित किया जाता है। ये उपाय अत्यंत लाभकारी माना जाता है। ओम ब्रूम बृहस्पतये नमः, ये मंत्र गुरुदेव की शक्ति बढ़ाने का काम करता है। आप हर रोज इस मंत्र का जाप करें। गुरुवार के दिन विशेष जाप करें। इस मंत्र के जाप से आपके घर में सुख समृद्धि निर्माण होगी। साथ ही इस उपाय से आपको करियर में भी सफलता मिलेगी।
इसलिए आपने उसे अवश्य करना चाहिए। इस प्रकार 2025 से 2030 तक का समय काल मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए कैसा रहेगा, ये समझाने के लिए हमने 12 वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। इस संदर्भ में आपके कुछ सवाल है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछें। कोशिश करेंगे कि फिर से लाइव आकर आपके सवालों के जवाब दिए जा सके। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।